हेलो दोस्तो नमस्कार सुवागत आप सभी का हमारी यूटूब चैनल SP Real Tips में दोस्तो आज किस पीडियी में हम बात करेंगे Facebook Light App के बारे में अगर आप Facebook Light App से ही अपने किसी भी दोस्तों के साथ चैट वगरा करते हैं लेकिन दोस्तों आपके Facebook Light App में चैट सक्षन में आपके फ्रेंड ओनलाइन सो नहीं हो रहे हैं यानि आप यह पता ही नहीं लगा पा रहे है कि कौन फ्रेंड हमारा ओनलाइन है कौन ओफलाइन है यानि आपके केस में वो सभी फ्रेंड वहाँ पर ओफलाइन ही सो हो रहे हैं तो दोस्तों अगर आपको भी यही प्रोडम फेस करनी पड़ रही है Facebook Light App में तो आप इस प्रोडम को कैसे दूर करेंगे आज किस वीडियो में हम इसका हैंडल प्रसंट सोलूशन बताने वाले हैं तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहां पर दोस्तों हम अपनी Facebook Light App को उपन करेंगे जस उसके बाद मैं चली एक बार अपना Facebook की Message Chat के Option पर क्लिक करके दिखा देता हूँ जैसे हम Message Chat के Option पर क्लिक करेंगे तो यहां पर हमारी Friends सो हो रहे हैं लेकिन यहां पर सो तो हो रहे हैं लेकिन हम यह पता नहीं चलना कि हमारी कौन Friend Online है कौन Offline है अगर यहां पर हमारी Friends Online होते हैं तो वहां पर आपको Green Tick का Option यानी Green Tick तिक ही लेकिन यहां पर कोई Green Tick सो ही नहीं हो रही है तो आपके Case में भी यही Problem सेम हो रही है तो आपको क्या करना है तो चली मैं दोबारा से अपने Home Page पर आ जाओंगा आपको यहां पर एक Setting & Privacy की जश्ट नीचे यहां पर आपको एक Setting Option मिलेगा इस Setting के Option पर क्लिक कर देना है दोस्तों आप जैसे Setting के Option पर क्लिक करेंगे तो यहां पर Facebook Light की कुछ Setting आपको दिखाई देगी तो जश्ट थोड़ा नीचे स्क्रोल करें और यहां पर आपको एक Option मिलेगा Active Status का Simply इस Active Status के Option पर क्लिक कर देना है और उसके बाद यहां पर आपका Active Status दोस्तों आपका यहां पर Enable मिलेगा यह Tongle Button आपने Enable किया हुआ है तो Simply आपको इसको Disable कर देना है यह दोस्तों किस Case में होता है जब आप अपना Active Status याशनी दूसरों से चिपाना चाते हैं तो दोस्तों आपके चैट सेक्षन में भी आपके Friend hide हो जाते हैं यानि जब आपन आप अपना Active Status का hide करते हैं तो आपके chat section में जो friend online है वो भी आपको offline ही so होंगे आपका chat section में friend भी hide हो जाएंगे तो simply आपको अपना active status को hide कर देना है यानि यहां से बंद कर देना है और उसके बाद आप दोबारा से अपने home page पर आएंगे और अपने account को refresh करेंगे और दोबारा से message के button पर click करेंगे तो यहां पर दोस्तों जो पहले आपको सभी friend यहां पर offline show हो रहे थे वो यहां पर दोबारा से online show होना start हो जाएंगे यानि जो पहले आपको green tick show नहीं हो रही थी कि आप यह पता ही नहीं लगा पा रहे थी कौन friend online है कौन friend offline है तो अब आप आसनी से पता लगा सकते हैं तो simply क्या है active status आपका handle person वहाँ से enable मिलेगा आपको disable कर देना है उसके बाद दोस्तों आपकी यह problem handle person दूर हो जाएगी सो आई होफ कि यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा और हाँ वीडियो से लेटेड अगर कोई भी सुजाव हो कोई भी विचार हो तो comment box में आप भूश सकते हैं चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe जूरू कर देना है तो मिलते हैं इसी तरह की नए किसी नए वीडियो में किस किन ने टोपिक के साथ अब तक के लिए दोस्तों नहीं निवाद